Hello my dear student, स्वागत है आपका Magnet Brains पे, India's best online learning platform. अरे क्या हो गया भाई, रोक क्यों रहे हो? अच्छा बीच में नहीं आया भाई, तो ये पार्ट टू है ना, तो आधा पार्ट पहले खत्म किया था, आधा भी करेंगे। तो क्या सर पूरे वीडियो में आधा ही दिखाई दोगे क्या? नहीं भाई, पूरा ही दिखाई दूंगा, मजाक कर रहा था, दिल पे लेने की कोई बात नहीं है। देखो टाइम पास करने के लिए कुछ होता नहीं तो ऐसे ही फालतू के जोक मारते रहता हूं मैं। चलो स्वागत है आपका Magnet Brains पे पूरा का पूरा। हम आज कर रहे हैं हमारे exercise 3.4 का पार्ट टू स्टार्ट। कहाँ पे? आपके फेवरेट प्लेटफॉर्म Magnet Brains पे, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा education absolutely free of cost. और हम यहाँ कवर कर रहे हैं Class 11th का Applied Mathematics. आप हमारे सारे लेक्चर्स और वीडियोस देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल से, या फिर हमारे वेबसाइट से, या फिर हमारी ऐप से भी। इन तीनों में से किसी भी माध्यम को कितने भी दिनों तक यूज़ करने के लिए आपको कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो, हमारी ऐड कोई और तो करता नहीं है, हमें खुद ही करनी पड़ती है, तो इसलिए ये शुरुआत में बोलना ज़रूरी है, डिस्क्लेमर देना ज़रूरी है कि भैया कहाँ कहाँ से हमारे वीडियोस देख सकते हो, क्योंकि आपको पता ही है हम ना ऐड करते हैं ना प्रचार ना प्रसार, केवल अपना काम करते हैं। चलो तो हम कर रहे हैं भैया exercise 3.4 का part two, that is question number 12 से लेकर 19 तक, और एक्सरसाइज को करेंगे समाप्त। सर इसके पहले के क्वेश्चन इसके पिछले पार्ट में है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा प्रीवियस वीडियो हेडिंग के अंदर। ना मिले तो कमेंट सेक्शन में लिख देना कि वीडियो कहाँ है भैया, पिछला वाला जल्दी से दे दो, तो हमारी टीम थोड़ी सी अगर वहां पे नहीं लिखा होगा तो लिख देगी, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, तो शुरू करते हैं अपना पहला सवाल, क्वेश्चन नंबर 12 से शुरू करेंगे। टॉपिक का नाम क्या है अपना? टॉपिक का नाम है time and work. Question number 12 है ये, 11 तक अपन पहले ही निपटा चुके हैं पिछले वाली क्लास में। चलो लिखा है भैया A B C together can do a piece of work in 15 days. जैसे ही मैंने इतनी इंफॉर्मेशन पढ़ी, मैंने सबसे पहले क्या करना है, मैंने सबसे पहले यहां पे लिखना है कि भैया कंबाइंड वन डे वर्क कितना होगा। तो लिखा मैंने कंबाइंड वन डे वर्क, ठीक है, कि मिलजुल के एक साथ जब वो करेंगे तो एक दिन का काम कितना होगा। तो 15 दिन में पूरा काम हो रहा है तो एक दिन में कितना काम होगा, तो सर आप लिखेंगे वन बाय फिफ्टीन। बहुत बढ़िया। चलिए अब इसके अलावा क्या जानकारी है अपने पास वो भी लिख लेते हैं। तो सर इसके अलावा दिया है B alone can do it in 30 days, तो हमने लिखा है यहाँ पे बीज वन डे वर्क। मैं सीधे सीधे मुद्दे की बात कर रहा हूं भैया कि भैया वन डे वर्क कितना होगा ये बता दो आप। पूरा काम वो 30 दिन में कर रहा है तो एक दिन में कितना काम करेगा सर, वन बाय थर्टी। बहुत बढ़िया। उसके बाद लिखा है C alone can do it in 40 days, तो यहाँ पे लिखा हमने नेक्स्ट लाइन में कि भैया सीज वन डे वर्क कितना है, सी का एक दिन का काम कितना होगा। चलिए तो हमने लिखा यहाँ पे उसके लिए one by forty. Is this clear? हाँ जी सर। तो आपके पास ए, बी और सी तीनों का, सॉरी कंबाइंड बी और सी का अलग अलग वन डे वर्क आ चुका है। In how many days can A alone do the work? तो यहाँ पे मैंने क्या मान लिया, यहाँ पे मैंने मान लिया कि भैया चलिए A's one day work would be 1 by x, assuming that कि A can do the entire work in x days, वो एक दिन में कितना काम करेगा, वो एक दिन में काम करेगा 1 by x। अब आपको ये बात तो पता होनी चाहिए कि हम ये वन डे वर्क क्यों निकालते हैं, अब तक हमने इतना पढ़ लिया है। हाँ जी सर पता है, हम वन डे वर्क निकालते हैं ये इवेलुएट करने के लिए कि भैया क्या सारे हमारे जो यहाँ पे जानकारी के सोर्स हैं वो एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे आ गए हैं या फिर नहीं। अब आप देखोगे तो सारी चीजें कॉमन प्लेटफॉर्म पे हैं वन डे वर्क, तो अब इनका आप आसानी से मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर सकते हो। अन्यथा ये सब अलग-अलग दिशा में भाग रहे होते हैं कि 30 दिन कहाँ शुरू हुए, कहाँ खत्म हुए, 40 दिन कब शुरू हुए कब खत्म हुए, कुछ कह नहीं सकते। अब आप आराम से इनको वैल्यूएट कर सकते हो। तो आप लिखोगे यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, सवाल के हिसाब से तीनों मिल के काम कर रहे हैं, तो ए का काम प्लस बी का काम प्लस सी का काम, तीनों का काम जोड़ के मैं निकाल सकता हूं यहाँ पे कि कुल मिला के 15 दिन में काम हुआ है, तो एक दिन का काम हो जाएगा वन बाय फिफ्टीन। ये आपने क्या किया सर, ये आपने ए का एक दिन का काम, बी का एक दिन का काम और सी का एक दिन का काम जोड़ा और ये बराबर अब आया किसके, कि भैया जब तीनों साथ में काम कर रहे हैं तो एक दिन में कितना काम हो रहा है उसके, क्योंकि तीनों का साथ काम करने का मतलब ही है कि तीनों अपना अपना योगदान दे रहे हैं पूरा का पूरा। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। तो सर वन बाय एक्स तो एज इट इज रहेगा, 30 और 40 का एलसीएम जितना मुझे पता है 120 होगा। नहीं सर इतना दूर कहाँ जा रहे हो सर, देखो 30, हाँ 120 ही होगा भाई, उससे पहले तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। चलिए तो ये हो जाएगा 30 इंटू कितना सर, ये हो जाएगा अगर हम ऐसे देखेंगे तो 30 इंटू फोर करना पड़ेगा और वहां करना पड़ेगा 40 इंटू थ्री, तो ये 30 इंटू फोर इधर 40 इंटू थ्री और यहाँ कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा seven by one twenty equals to one by fifteen, क्योंकि ये फोर और थ्री ऐड होके सेवन हो जाएगा, तो वन बाय एक्स हो जाएगा कितना, वन बाय एक्स हो जाएगा one by fifteen minus seven by one twenty. अब अगर आप देखोगे 150, 120 और 15 का एलसीएम, तो 15 के टेबल में 120 आता है 8 जा, तो इंटू एट करना पड़ेगा आपको, है ना, क्योंकि 15 8 जा होता है 120।
अब अगर इतना भी टेबल याद नहीं है तो फिर दिक्कत हो जाएगी भैया। तो वन बाय एक्स हो जाएगा, ध्यान से देखोगे तो eight minus seven whole divide by one twenty. आठ में से सात गया तो कितना बचेगा सर? आठ में से सात गया तो हमारी गणित के हिसाब से एक ही बचेगा। बिल्कुल ठीक कहा आपने, एक ही बचेगा। तो यहां पे आप लिखोगे one by x is equal to one by one twenty, therefore x is equal to one twenty days. इसका क्या तात्पर्य है? इसका तात्पर्य यह है कि भैया जो ए भैया हैं वो 120 दिना में पूरा काम करेंगे। 120 दिन मतलब सोच रहे हो ए कौन है सर? ए आप और हम में से कोई एक है जिसके अंदर आलस्य तो कूट कूट के भरा हुआ है। काहे कि भैया बाकी लोग 30 दिन और 40 दिन में कर रहे हैं, ये जनाब उसी काम को करने में 120 दिन ले रहे हैं। चलो खैर कोई दिक्कत नहीं है, मर्जी उनकी है, देश स्वतंत्र है, हम कुछ कर नहीं सकते। चलो स्क्रीन क्लियर बढ़िया से एकदम। अब देखो थर्टींथ क्वेश्चन कह रहा है कि नव्या दीदी हैं जो कि ट्वाइस एफिशिएंट हैं नीति दीदी के मुकाबले। चलिए तो दो दीदियां हैं यहाँ पे, नव्या और नीति, उनके बीच में कंपैरिजन हुआ तो नव्या दीदी ट्वाइस एफिशिएंट है नीति दीदी से। अब देखो एफिशिएंसी का सीधा सीधा जो इंपैक्ट पड़ता है, एफिशिएंसी का सीधा सीधा इंपैक्ट पता है किस पे पड़ता है सर? वो पड़ता है नंबर ऑफ डेज पे। जो जितना ज्यादा एफिशिएंट होगा वो उतने कम दिन लेगा। मतलब, मतलब अगर मैं यहां पे बात करूं नव्या और नीति की, तो मान लो नीति और नव्या ये मैंने लिख दिया, ठीक है। अब अगर अपनी जो नीति दीदी है, ठीक है, उनकी एफिशिएंसी क्या है सर? उनकी एफिशिएंसी तो हमें दी नहीं है, कोई बात नहीं। तो अगर एक उदाहरण के तौर पे नीति दीदी की एफिशिएंसी है x, तो नव्या दीदी उससे ट्वाइस एफिशिएंट है 2x, ठीक है। अब एफिशिएंसी का सीधा सीधा इंपैक्ट किस पे होता है? नंबर ऑफ डेज पे। जो ज्यादा एफिशिएंट होगा वो उतने कम दिन लेगा। अर्थात अगर मैं नीति दीदी की बात करूं तो वो कितना दिन लेंगी? वो लेंगी 2x days, और अगर मैं नव्या दीदी की बात करूंगा तो वो लेंगी x days, ठीक है। क्योंकि देखो कुल मिला के दोनों काम ही कर रहे हैं, ठीक है, और कार्य पूर्ण होना है, तो एफिशिएंसी और दिन जो होते हैं वो एक दूसरे के साथ इनवर्स प्रोपोर्शन में चलते हैं। अर्थात कि जो ज्यादा एफिशिएंट होगा वो कम दिन लेगा और जो कम एफिशिएंट होगा वो ज्यादा दिन लेगा। Is this clear? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। तो मुझे यहाँ पे एफिशिएंसी से इतना काम नहीं है, मुझे नंबर ऑफ डेज से काम है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, मैं यहाँ पे सबसे पहले लिख दूंगा कि let, L E T, let time taken, समय लिया गया किसके द्वारा, टाइम टेकन बाय, बाय अपन ने यहां पे लिख लिया नव्या Alone to complete the work, Navya alone to complete the work be x days, to complete the work be x days. Is this clear? आपने क्या बोल दिया यहाँ पे सर? हमने बोल दिया कि नव्या दीदी को x days लगते हैं और वो क्योंकि ट्वाइस एफिशिएंट हैं, क्योंकि टाई ट्वाइस एफिशिएंट है, देयरफॉर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है, टाइम टेकन बाय नीति कितना हो जाएगा? Time taken by Niti alone, वो क्या है सर? नीति अगर नव्या के मुकाबले देखी जाए तो एफिशिएंसी के मुकाबले में नीति से डबल है नव्या, तो टाइम टेकन में नव्या नीति क्या हो जाएंगी? नव्या से डबल, तो यहां पे हो जाएंगी time taken by Neeti alone to complete the work, to complete the work be 2x days, 2x days। ठीक बा, ये क्लियर है, ये समझ में आ गया। एफिशिएंसी की बात की जाएगी तो नव्या डबल है नीति की, इसीलिए जब हम नंबर ऑफ डेज की बात करेंगे या टाइम टेकन की बात करेंगे तो नीति हो जाएंगी नव्या की डबल, कहीं वो डबल है कहीं ये डबल है, बैलेंस बना हुआ है, ठीक है। अब यहां समझो, if they take 10 days to to finish a certain job together, ठीक है, चलो अब यहीं से हम यहां पे आगे बढ़ेंगे तो यहां पे हम लिखेंगे combined one day work, combined one day work कितना हो जाएगा? तो सर दोनों जब अलग अलग काम कर रहे हैं तब का तो हमने x और 2x बोल दिया, जब दोनों साथ में काम कर रहे हैं तो सवाल में दिया हुआ है कितने दिन, तो सर वो कह रहे हैं 10 दिन, तो एक दिन में कितना काम होगा? एक दिन में हो जाएगा 1/10। ये क्लियर है जी सर? चलिए बहुत बढ़िया। अब यहीं से थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अब हम यहाँ पे लिख रहे हैं कि भैया जो नीति दीदी हैं और जो नव्या दीदी हैं उनका वन डे वर्क कितना होगा, तो आपने लिखा नव्याज वन डे वर्क कितना होगा बताओगे सर? नव्या ले रही है, अगर आप देखोगे तो एक्स डेज, तो उनका one day work one by x. चलिए नव्या के बाद दूसरी कौन है सर? नीति, तो आपने लिखा है यहाँ पे नीतिज वन डे वर्क। भैया नीति दीदी का वन डे वर्क कितना होगा वो हमें बताना है, तो नीतिज वन डे वर्क सर वो ले रही है एक्स के साथ साथ टू एक्स डेज, यानी डबल, तो ये हो जाएगा one by two x. Is this clear? Ji sir, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर, आराम से हो गया। चलिए अब हम आगे बढ़ाएंगे इसको। तो भैया सवाल के हिसाब से अब केवल बस बेसिक मैथमेटिक्स करनी है। तो सवाल हमसे बोल रहा है कि दोनों मिल के काम कर रहे हैं, तो भैया अपन ने पहला वाला जोड़ा, अपन ने दूसरा वाला जोड़ दिया और इन दोनों को मिला के पूर्ण काम का एक दिन का शेयर आ गया। ठीक है, इसका एक दिन का काम, दीदी का एक दिन का काम, और फिर पूरा जो कार्य हुआ है उसका एक दिन का काम। ठीक है, चलिए अब इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो एलसीएम लोगे तो ये हो जाएगा two plus one whole divide by two x is equal to one by ten. आगे सॉल्व करेंगे तो देखो टू से टेन कैंसिल, तो ये हो जाएगा three equals to two x by ten. ठीक है, ये आपने टू एक्स को ऊपर भेज दिया, आप चाहें तो लगे हाथ टेन को भी भेज सकते हैं थ्री के पास, तो टू प्लस वन हो गया कितना, थ्री हो गया सर, इंटू कर दिया आपने टेन, चलिए थर्टी हो जाएगा, है कि नहीं। तो यहां पे आप क्या कर सकते हैं, यहां पे आप इसको थर्टी भी लिख सकते हैं। अब आगे देखो thirty is equal to two x. अब इतना गणित तो हम सबको आता ही है भैया कि इसको आसानी से हम डिवाइड कर सकें, तो ये हो जाएगा तीस बटे दो is the value of x, पंद्रह आई एक्स की वैल्यू फिफ्टीन डेज। ठीक है, तो फिफ्टीन डेज होगी किसकी वैल्यू, एक्स की वैल्यू। एक्स हमने किसके लिए यूज किया था, तो भैया एक्स हमने यूज किया था नव्या के लिए। तो यहीं से सवाल का जवाब निकल के आता है कि नव्या लेंगी एक्स डेज यानी फिफ्टीन डेज, तो नव्या के हो गए पंद्रह दिन, और जो हमारी दूसरी दीदी हैं नीति दीदी, उनका हो जाएगा भैया कितना सर, उनका हो जाएगा डबल that is fifteen to जा थर्टी डेज। ये हमने देखो कहीं पे लिखा भी है two x equals to thirty, यानी नीति दीदी लेंगी तीस दिन, नव्या दीदी लेंगी पंद्रह दिन, और दोनों मिल के काम करेंगे तो दस दिन में काम निपुर जाएगा। क्लियर? यहाँ पे हमने देख लिया, बिल्कुल सर एकदम बढ़िया से हो गया। सवाल नंबर थर्टीन, सवाल नंबर फोर्टीन देख लो अब। ठीक है, A is three times as efficient as B. ठीक है, ए और बी की बात चल रही है यहाँ पे, तो इधर लिखो ए, इधर लिखा जाएगा बी, इधर आएगा एफिशिएंसी और इधर आएगा डेज। देखो मुझे बड़ा कंफ्यूजन होता है यार, ठीक है, लिखा है A is three times as efficient as B, जितनी भी बी की एफिशिएंसी है उसका थ्री टाइम्स थ्री एक्स।
और एफिशिएंसी और दिन के बीच में इनवर्स प्रोपोर्शन होता है, अर्थात जिसकी एफिशिएंसी ज्यादा वो दिन कम लेता है और जो दिन कम ले दिन ज्यादा लेता है उसकी एफिशिएंसी कम हो जाती है। ठीक है, तो यहां पे क्या होगा, यहां पे जब मैं डेज की बात करूंगा तो ए लेगा एक्स डेज और बी लेगा थ्री एक्स। ठीक है, इसको ऐसे समझो कि आपकी एफिशिएंसी का गुणा किया जाएगा, आपने कितने दिन काम किया तो आपको पता चलेगा कि आपने कितना वर्क किया, राइट। भाई मैं एक दिन में कितना काम कर लेता हूं और मैंने कितने दिन काम किया, एफिशिएंसी का मतलब यही तो होता है ना कि एक दिन में कितना काम कर लेता हूं। ठीक है, तो यहां पे अगर आप देखोगे तो जो वर्क ए कर रहा है एग्जैक्टली वही वर्क बी कर रहा है, that is three x square. अगर मैं इनका गुणा करूं तो, राइट, तो वर्क तो वही है, इसीलिए इनके बीच में ऐसे क्रॉस कनेक्शन बनता है ताकि कुछ भी रैंडम वैल्यू ना आ जाए, दोनों ने जो काम किया है वो एक बराबर ही दिखे। Is this clear? Ji sir. तो ये जो टेबल है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और यहीं से हम शुरू करेंगे कि let let time taken by A alone. अब यहां पे मैं थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं अपना वो क्या introduction statement. Let time taken by A alone be x days, कितना एक्स डेज। चलिए ये हमने लिख दिया यहाँ पे, संपूर्ण विश्व को बता दिया है कि भैया एक्स डेज अलोन ले रहा है ए। ठीक है, तो अब यहां पे आएगा therefore time taken by B by B alone कितना सर, बी अलोन बी। अब उससे भैया तीन गुना देखो एफिशिएंसी किसकी ज्यादा है, ए की बी के कंपैरिजन में, तो टाइम ज्यादा लेंगे ये भैया, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स डेज। ठीक है, बिल्कुल सर, एफिशिएंसी मतलब वो ज्यादा बेहतर तरीके से एक दिन में अगर हम काम का कंपैरिजन करें तो मान लो आप हो एक दिन में तीन चैप्टर कर लेते हो, पर आपका दोस्त एक दिन में नौ चैप्टर कर लेता है, तो वो आपसे तीन गुना ज्यादा एफिशिएंट हो गया, थ्री टाइम्स। ठीक है, चलिए वन डे वर्क निकालें इनका, तो भैया आप लिखोगे A's one day work, colour change कर लेते हैं, कब से एक ही कलर से लिखा जा रहा है, अपने पास इतने सारे हैं भैया तो यूज किया जाए। तो चलिए हमने लिखा A's one day work, A का वन डे का वर्क कितना हो जाएगा सर, वो हो जाएगा वन बाय एक्स। ठीक है, बी का वन डेज वर्क, ये क्यों निकाल रहा हूं मैं, क्योंकि ये सर कहीं ना कहीं तो काम आएगा ही आएगा। अभी मैंने सवाल पूरा पढ़ा भी नहीं है, but I am damn sure ये कहीं ना कहीं तो काम आएगा, वन बाय थ्री एक्स। ठीक है, चलिए देखिए सवाल क्या कह रहा है। Also A takes 30 days less than B for doing a piece of work. अगर दोनों, अब यहां पे किसी ने ये इंपॉर्टेंट जानकारी दी है कि भैया अगर दोनों से अकेले काम करवाया जाए, हो सकता है कभी किसी ने करवाया होगा, तो उन्होंने ये इवैल्यूएट किया कि जब इनसे अकेले काम करवाया जाता है तब ए बी से 30 दिन कम लेता है। ठीक है, अब ए बी से 30 दिन कम लेता है, तो सवाल के हिसाब से ए और बी के बीच में जब मैं कंपेयर करूंगा तो कौन कम दिन लेता है? ए। तो बी माइनस ए करने पे मुझे 30 मिलना चाहिए। क्या ये इक्वेशन करेक्ट है कि बी जितने दिन में काम कर रहा है माइनस ए जितने दिन में काम कर रहा है has to be equal to 30, उन दोनों का सब्ट्रैक्शन, क्योंकि यही लिखा है यहां पे कि वो काम कर सकते हैं कितने दिन में, 30 दिन कम। ए और बी में अगर कंपेयर किया गया तो बी 30 दिन कम लेता है, तो बी कम समय ले रहा है, ए कम समय ले रहा है बी से, है ना। ये तो लिखा है कि A can take 30 days less, तो ए जो है वो बी से कितने दिन कम ले रहा है, 30 दिन। तो आपने यहाँ पे किया B minus A is equal to 30। अब यहाँ पे आप लिखोगे वैल्यूज तो ये हो जाएगा भैया बी की वैल्यू 3x, ए की value x is equal to 30। Solve किया आपने, 2x आया 15, कितने बराबर, 30 बराबर। x की वैल्यू आ रही है 15 दिन, 15 डेज। इसका मतलब ए का टाइम हो जाएगा एज टाइम 15 डेज, ठीक है, और बी का टाइम हो जाएगा B's टाइम वुड बी कितना सर, 15 थ्री जा 45 डेज, क्योंकि 3 गुना ज्यादा समय ले रहा है ये। ठीक है, क्लियर है ये? बिल्कुल क्लियर है सर, कहीं कोई दिक्कत नहीं। अब आपको निकालना है क्या, आपको निकालना है कि इंडिविजुअली कर रहे हैं तो कितना समय लगेगा, वो हमने यहाँ पे निपटा दिया कि भैया देखो अगर इंडिविजुअली करेंगे तो 15 दिन और 45 दिन लगेंगे। ठीक है, अब आपको साथ में भी काम करवाना है, तो चलिए करवा देते हैं भैया, अपना तो काम है काम करवाना। अपन ठहरे यहाँ पे एम्प्लॉइज की हेल्प करने वाले लोग, है ना। चलो अब इसको सॉल्व करो। तो जब आप साथ में काम करेंगे सर तो ए का एक दिन का काम वन बाय फिफ्टीन, बी का एक दिन का काम वन बाय फोर्टी फाइव, और दोनों मिलके काम कर रहे हैं तो काम हो रहा है 30 दिन में, तो उनका एक दिन का काम कितना होगा सर? आपको कैसे पता एक दिन का काम कितना होगा? सॉरी, एक दिन का काम तो निकालना ही है, माफ कीजिएगा। तो वन बाय एक्स, मैंने वो 30 को ले लिया था अपने माइंड में, ठीक है। मान लो अब यहां पे देखो वन बाय एक्स, तो यहां पे ले लो वन बाय पी, तो यहां पे आपको कहीं लिखना भी पड़ेगा, तो ये हो जाएगा वन बाय पी। तो यहां पे हम लिख देते हैं पहले ये इंफॉर्मेशन की कंबाइंड वन डे वर्क, combined one day work कितना होगा भाई? सर आपने तो कहा वन बाय पी, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम अब तक? बिल्कुल नहीं सर। अब यहां देखो आपको निकालना है इसका एलसीएम, कोई मुश्किल काम है क्या आपके लिए? बिल्कुल नहीं सर। तो यहां हो जाएगा इंटू थ्री, राइट, तो ये हो जाएगा three plus one whole divide by forty five. Is this clear? हाँ जी सर, कहीं कोई आपत्ति? बिल्कुल नहीं सर। आपने क्या कहा? मैंने कहा मेरे भाई एलसीएम आएगा 45, तो इंटू थ्री कर लो पहले वाले में, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, यहाँ कर लो इंटू वन, एक ही बात है, तो three plus one four divide by forty five. यहाँ पे आप लिखेंगे बढ़िया से, तो आपने लिखा four divide by forty five is equal to one by P. अब आप पी की वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, रेसिप्रोकल करना पड़ेगा, तो फोर्टी फाइव बाय फोर इसको आप सॉल्व करोगे तो eleven one by four days, यानी ग्यारह दिन और एक चौथाई दिन में काम पूरा हो जाएगा। Is this clear? हाँ जी सर, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। फोर से आपने डिवाइड किया, फोर इलेवन जा फोर्टी फोर प्लस वन हो जाएगा फोर्टी फाइव, तो इस तरीके से इसका आंसर आ गया कितना, eleven one by four days. Is this clear? हाँ जी सर, कहीं कोई आपत्ति? बिल्कुल नहीं सर। सवाल के दो हिस्से थे, कृपया जल्दबाजी में एक हिस्सा लिखना भूल ना जाएं, इंडिविजुअली और टुगेदर दोनों निकाल के आंसर बताना है, आपने दोनों निकालने हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखो, A is thirty percent more efficient than B, ठीक है। तो यहां देखो मुझे बड़ा कंफ्यूजन होता है, इसलिए अपन हमेशा किसका इस्तेमाल करते हैं, टेबल का। तो यहां हो जाएगा ए, यहां आ जाएगा एफिशिएंसी और यहां आ जाएगा डेज। एफिशिएंसी और डेज में रिवर्स का मामला होता है, एफिशिएंसी बढ़ेगी दिन घटते जाएंगे, दिन और एफिशिएंसी घटेगी तो दिन बढ़ते जाएंगे, ठीक है। चलिए अब ये कह रहे हैं ए तीस परसेंट ज्यादा एफिशिएंट है बी से, तो अगर बी सौ परसेंट एफिशिएंट है तो ए उससे तीस परसेंट ज्यादा है, तो आप लिखोगे एक सौ तीस। क्लियर है ये? तो मान लो अगर बी सौ परसेंट एफिशिएंट है तो ए कितना हो जाएगा एक सौ तीस परसेंट एफिशिएंट, ऐसा क्योंकि परसेंटेज में निकालना है भैया, ठीक है। तो हमने ईज ऑफ कैलकुलेशन के लिए ए को मान लिया हंड्रेड, सॉरी बी को माना हंड्रेड, क्योंकि ए के बारे में दिया किसके संदर्भ में था, बी के संदर्भ में, कि ए जो है वो बी से तीस परसेंट ज्यादा एफिशिएंट है, ठीक है। तो इसीलिए अगर आपने ऐसे देखा, हमने बी को लिया सौ और उसका तीस परसेंट ज्यादा एफिशिएंट है आपके ए। अब आपको नंबर ऑफ डेज निकालने हैं तो क्या करना होता है, आपको भली भांति पता है जी सर, बिल्कुल क्रॉस जाना पड़ता है क्योंकि ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं एफिशिएंसी और डेज।
जैसे जैसे एफिशिएंसी बढ़ती जाएगी नंबर ऑफ डेज कम होते जाएंगे, जैसे जैसे एफिशिएंसी घटती जाएगी नंबर ऑफ डेज बढ़ते जाएंगे। Is this clear? बिल्कुल सर। तो देखो इस टेबल को अब मैं लिख रहा हूं अपने सेंटेंस के फॉर्म में कि let time taken by B alone, time taken by B alone, B कितना, बी 130, क्योंकि रेशियो आया था आपका 100 बाय 130, अगर आप कैंसिल करोगे यहाँ पे तो 0 से 0 कैंसिल, आपका टेन इज टू थर्टीन आएगा और ये रेशियो है तो यहाँ पे आप लिखोगे let the ratio of, let the ratio of, ratio of, let the ratio of A and B's, A and B's, B's क्या सब B's work या time taken, B's time taken be ten is to thirteen. ठीक है, ये कहां से आया सर? आपने वो टेबल बनाया था 100 और 130 आया था दिन, उसमें 0 0 कैंसिल तो टेन इज टू थर्टीन आया इनका ratio. Let the ratio of B A and B is time taken be ten is to thirteen. अब ये समझना, ठीक है, ए बी 10, या ऐसे करो इसको नीचे लिख दो यहाँ पे, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा ए बी 10 और ये हो जाएगा 13। अब देखो सवाल में क्या लिखा है, how much time will they take working together to complete a job which A alone can would have done in 23 days. तो ए के सामने 23, ये देखो ये क्या है, ये है आपका रेशियो और ये है आपकी वैल्यूज, ठीक है, और यहां पे आ जाएगा मान लो आपने लिख दिया P, ठीक है, ये क्लियर है। तो रेशियो और वैल्यूज हमने यहां पे लिख दिए हैं। अब आपको ये पता है कि अब आपको इसके बीच में यदि समन्वय बैठाना है तो क्या करना पड़ेगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो कोई भी यहां पे आसानी से बोल सकता है कि भैया 10 into P has to be equal to 13 into 23। तो अब लिखोगे यहां पे therefore 10 into P is equal to 13 into 23। तो P की वैल्यू हो जाएगी, अगर आप मल्टीप्लाई करोगे इसको तो कितना होगा, तो सर 23 इंटू 13 करके ही देख लेते हैं, क्या पता आप कुछ बोलो वो गलत हो जाए। 3 3 ज़ा 9, 3 2 ज़ा 6 और ये 23, तो 299 आ रहा है यहाँ पे हमारा उत्तर, कितना 299। तो लिखा आपने P की वैल्यू हो जाएगी 299 बाय 10। Is this clear? यहाँ पे आप वैल्यूज की जगह एक्चुअल डेज भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है।
एक्चुअल डेज, क्योंकि ये क्या है, ये तो 10 और 13 का रेशियो है, जरूरी थोड़ी है कि वो 10 और 13 दिन में ही करेंगे, ये तो रेशियो है उनका। अब इसके बाद हम एक्चुअल डेज निकाल रहे थे यहाँ पे, तो हमने निकाला कि भैया पी आया 299 डिवाइड बाय 10 डेज, ठीक है, मतलब बी वही काम कर सकता है कितने दिन में, बी वही काम कर सकता है लगभग 30 दिन में, ठीक है। 299 बाय 10 है तो आप 29.9 लिख सकते हो, जिसको आप 30 दिन भी कह सकते हो, ठीक है। चलिए अब यहां देखिए, अगर वो दोनों साथ में काम कर रहे हैं तो कितने दिन में काम हो जाएगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो आपने यहाँ पे सबसे पहले क्या निकालना है, आपने निकालना है एज वन डे वर्क कितना होगा बताओगे सर? ए वैसे कर सकता है एक 23 डेज में पूरा काम, तो वन डे वर्क हो जाएगा 1 by twenty three. B is one day work, sir वो तो स्वयं एक फ्रैक्शन में है, तो भैया हमने क्या पढ़ा है सर, हमने यही पढ़ा है कि जब भी आपको किसी का वन डे वर्क निकालना हो तो वो जितने दिन में काम कर रहा है उसको वन के रेसिप्रोकल में लिख दो। तो बेसिकली ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ten by two ninety nine. Is this clear? Ji sir, ये क्लियर हो गया कि भैया दोनों का one day work one by twenty three and ten by two ninety nine है। अब अगर दोनों मिलके काम करेंगे तो क्या करेंगे सर, अगर दोनों मिलके काम करेंगे तो इसका काम that is one by twenty three would be added to 299 by 10 which is equal to one day work that is 1 by x। अगर कहीं x use नहीं हुआ है तो ये क्या है, कंबाइंड वन डे वर्क है। तो यहाँ पे आप कहीं पे लिख दो कि let combined one day work be x days, तो यहाँ पे लिखा अपन ने let combined one day work be x days, ठीक है। नहीं, वन डे वर्क मतलब वन बाय एक्स हो जाएगा ना, ठीक है ना। तो कंबाइंड वन डे वर्क कितना हो गया, कंबाइंड वन डे वर्क हो गया वन बाय एक्स। क्लियर है? चलो अब इसको फटाफट सॉल्व करो। अरे भैया तुम कहाँ हट रहे हो, तुम हटो, ये नहीं हटेगा। चलो अब इसको अपन सॉल्व करेंगे और आंसर बताएंगे भैया कितने दिन में काम होगा। तो बताओ कितना रिजल्ट आ रहा है इसको ऐड करने पे। सर एलसीएम निकालना पड़ेगा इनका हमें। तो सर पहली बात तो ये टेन बाय टू नाइनटी नाइन है, आपने गलत लिख दिया, क्षमा चाहेंगे भैया। वन डे वर्क हो जाएगा टेन बाय टू नाइनटी नाइन, ठीक है। यहाँ पे आप निकाल रहे थे कंबाइंड वन डे वर्क, ये आपने लिख दिया कंबाइंड वन डे वर्क, ठीक है। किसका, दोनों का लिखा है तो वन बाय एक्स आया। अब ये देखो क्या करोगे एलसीएम, सर एलसीएम आएगा इंटू थर्टीन, क्योंकि आपने ही कहीं ऊपर मल्टीप्लाई किया था, इसलिए आपने ही लिखा था कि 23 को 13 से मल्टीप्लाई करते हो तो 299 मिलता है। तो यहां पे आप लिखोगे, आप लिखोगे 13 plus ten whole divide by two ninety nine is the value of one by x. तो ये हो जाएगा twenty three by two ninety nine. अब 23 और 299 की है थोड़ी पुरानी दोस्ती, अभी हम कितनी देर से देख ही रहे हैं, तो इसको कैंसिल करोगे one by thirteen is equal to one by x. Therefore कितने दिन में होगा भैया? देयरफॉर कितना टाइम लगेगा? X is equals to thirteen days. मतलब अगर वो दोनों मिल के काम करेंगे तो तेरह दिन में पूरा काम हो जाएगा। वैसे ए कर रहा था तो तेईस दिन में हो रहा था, बी कर रहा था तो लगभग तीस दिन में हो रहा था, पर जब जनाब दोनों मिलके करेंगे तो ते, तेरह दिन में पूरा काम आराम से हो जाएगा बिना किसी कठिनाई और दिक्कत के। Is this clear? Ji sir, कहीं कोई आपत्ति? बिल्कुल नहीं सर, आराम से हो गया। आंसर आया थर्टीन, हमने स्क्रीन कर दी क्लियर। अब सवाल नंबर सोलह देख लो आप, ठीक है। A takes twice as much time as B, तो जो भी बी का टाइम है, ठीक है, मान लो बी का टाइम है एक्स, तो ए का टाइम कितना हो जाएगा? टू एक्स, ठीक है। फिर आप क्या कह रहे हैं, और, और या फिर एक और कंडीशन आपको दे दी है, thrice as much time as C to finish a piece of work. तो अगर मैं यहां पे सी की बात करूं तो सी से तीन गुना ज्यादा, तो अगर ये वाई है तो ये हो जाएगा थ्री वाई, ठीक है। तो अब देखो यहां पे दो और तीन दो अलग अलग नंबर्स चल रहे हैं, तो क्यों ना इनको हम कंबाइन करके लिख दें कि भैया ए जो है वो लेगा six A days, assuming that कि वो लेगा सिक्स ए डेज, तो बी जो होगा उसका रेशियो उसके साथ वन बाय टू है, तो ये भैया को थ्री ए होना पड़ेगा, इसका वन बाय थ्री है तो ये भैया को टू ए होना पड़ेगा, ठीक है। तो ये क्या था, हमने इसको सिक्स लेके दोनों रेशियोज को मेंटेन करवा दिया। Is this clear? ये आपको पूरी गणित समझ में आ गई। सवाल में पहले लिखा था कि जितना टाइम बी लेता है उसका ट्वाइस लेता है ए, तो बी का ट्वाइस कर दिया तो हमें मिल गया यहाँ पे ए। फिर लिखा है वो तीन गुना टाइम लेता है सी से, तो सी को लिया वाई, तो उसका तीन गुना हो गया three Y. Is this clear? अब इन सबको एक जैसा बनाना था क्योंकि दो अलग अलग वेरिएबल में चल रहे थे, तो मैंने ए के मामले को अज्यूम किया सिक्स से, तो उसी हिसाब से रेशियो को एडजस्ट करते हुए यहां लिखा थ्री ए, यहां लिखा टू ए। अब आप अगर इन दोनों का रेशियो निकालोगे तो आपको वन इज टू टू मिलेगा, इन दोनों का निकालोगे तो यहां पर मिलेगा थ्री इज टू वन. अब ये ए है, ये बी है, ये सी है, तो ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, तो आप सबसे पहले क्या लिखोगे, let time taken by A alone, let time taken by A alone A alone B कितना, A alone B six P days, ठीक है, मैंने सिक्स पी लिख दिया, तो ये सिक्स पी को आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। चलिए अब इसी के साथ therefore time taken by B, क्योंकि ए उससे तो डबल टाइम लेता है, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ पे आप लिखोगे कि भैया तुम उसके हिसाब से एडजस्ट करो, तो ये हो जाएगा थ्री ए, ठीक है। अब अगर आप कंपेयर करोगे तो जो ए है उसका अगर बी से रेशियो निकाला जाए नंबर ऑफ डेज का, तो इनका three P is to six P मतलब वन बाय टू हो जाएगा, तो वो ट्वाइस टाइम ही लेगा, ठीक है। तो आपने लिखा यहाँ पे इरेज करके time taken by B is three P, comma लगाया आपने और लगे हाथ दूसरे का भी लिख दिया कि टाइम टेकन बाय सी कितना, तो सर वो है रेशियो में देखा जाए तो वन बाय थ्री का रेशियो चल रहा है और सी ज्यादा एफिशिएंट है, तो ये हो जाएगा टू पी, ठीक है। कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं sir. If they working together they can finish the work in two days. चलो वन डे वर्क निकालो, ठीक है। तो आपने लिखा एज वन डे वर्क कितना हो जाएगा भैया, ए का एक दिन का काम, तो सर ये हो जाएगा one by six A, very good. B is one day work कितना होगा, तो sir B is one day work would be one by two three A, right. हाँ चलिए, और सी का वन डे वर्क वो भी लिख लेते अपन भैया, क्योंकि वो भी काम आएगा। तो C is one day work sir हो जाएगा one by two A, two A या टू पी जो भी हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। ध्यान रखना भाई, जो भी वेरिएबल यूज कर रहे हैं कृपया कोशिश करें कि पूरे में वही यूज हो, ठीक है। अब इसके बाद एक और चीज जो आपको लिखनी है जो कि आपके काम आएगी वो है कंबाइंड वन डे वर्क। तो यहां पे लिखोगे कंबाइंड वन डे वर्क कि सबका मिला के, तो आपने लिखा यहाँ पे combined one day work would be कितना सर, दो दिन में पूरा काम हो रहा है तो पहले दिन आधा काम होगा, मतलब एक दिन में, ठीक है। अब कंबाइंड वन डे वर्क निकल का कैसे, निकलता कैसे, तो सर जो तीन हमारे यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिए हैं उन सबको जोड़ घटा के निकलेगा, तो ए बी और सी, तो ये लिखा हमने ए, ये आ गया बी और ये आ गया सी। देखो रेशियो मेंटेन है क्या, बिल्कुल मेंटेन है सर। दो और छह का रेशियो वन इस टू थ्री में, मतलब सी जो है वो जितना भी काम करता है बी उस काम को, ए उस काम को तीन टाइम्स ज्यादा समय लेता है, ठीक है। तो टू पी का थ्री टाइम्स हो गया सिक्स पी, वैसे ही थ्री पी का टू टाइम्स हो गया सिक्स पी। यहीं से आपको एलसीएम भी मिल जाएगा, तो into कर दो मुन्ना इंटू टू, इसको कर देंगे इंटू थ्री और ये भैया हो जाएंगे इंटू वन। तो यहां पे आपने क्या लिखा या कैसे अटेम्प्ट करोगे इसको, तो सर आप यहां पे लिखोगे कि दो और एक प्लस दो प्लस तीन whole divide by six P is equal to one by two. ये क्लियर है? एक बार दोबारा देखो, एक प्लस दो प्लस तीन, हाँ ठीक है सर। तो sir six P upon P is equal to one by two, नहीं सॉरी क्या लिखा हूं मैं, सिक्स अपॉन सिक्स पी होगा ना, क्योंकि ऊपर तो पी है ही नहीं, तो six upon six P is equal to one by two, six से six cancel, one by P is equal to one by two. ये छः से छः कैंसिल होना था, ये तो इरेज हो गया, कैंसिल होना भैया, इरेज नहीं होना दीदी, क्या कर रहे हो। चलो तो छः से छः cancel, one by P equal therefore P is equal to two days. तो ए अलोन का हो जाएगा, ए अलोन वुड बी कितना सा, सिक्स पी मतलब ट्वेल्व डेज, राइट। हाँ जी सर, क्योंकि ए का एक दिन का काम तो वन बाय सिक्स पी है, time taken by A six P, ठीक है, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। बी अलोन कितना हो जाएगा सर, बी अलोन लेता है उससे कितना, आधा टाइम, मतलब ए लेता है ट्वाइस, तो सिक्स डेज का ट्वाइस हो गया ट्वेल्व डेज, ठीक है। तो सी अलोन कितना लेता है, तो सी अलोन से तीन गुना ज्यादा टाइम लेता है ए, तो ये हो जाएगा फोर डेज, ठीक है। तो भैया इसीलिए आपका आंसर आ रहा है यहाँ पे चार, छह और बारह। सी का तीन गुना टाइम लेता है, thrice as much time है सी, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व। बी का दो गुना टाइम लेता है तो सिक्स टू जा ट्वेल्व। कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर, आराम से हो गया। चलिए स्क्रीन हम करेंगे क्लियर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन समाप्त। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखो यहाँ पे कह रहा है, अच्छा सवाल है, A can fill a tank in twelve hours, ठीक है। By mistake a waste pipe at the bottom is left opened and the tank is filled in sixteen hours, ठीक है। तो क्योंकि आपने ये वेस्ट पाइप ओपन कर दिया था, तो जो पानी बारह घंटे में भरा था, ठीक है, उसको आइडियली टंकी फिल कर देनी चाहिए, पर क्योंकि यहां से वेस्ट पाइप खुला था तो कुछ पानी बाहर भी जा रहा था, तो जो बारह घंटे में भराई फिर वो सोलह घंटे में भरी। अब आप कुछ कहेंगे कि सर चार घंटे एक्स्ट्रा लग गए तो मतलब चार घंटे वेस्ट पाइप ने काम किया, नहीं, ये बिल्कुल ही गलत धारणा है, ऐसे नहीं चलता है। अब यहां पे देखो लिखा है if the tank is full how much time will waste pipe take to empty, मतलब बेसिकली आपको बताना है कि अगर एक ऐसा मुकाम आए कि टैंक पूरा फुल हो गया, हमने इनलेट जहां से पानी आ रहा है उसको बंद कर दिया, तो बाहर निकालने में, प्योरली पानी को बाहर निकालने में कितना समय लगेगा बिना कुछ एक्स्ट्रा इनपुट डाले, ठीक है। तो चलिए यहां पे आपने सबसे पहले लिखना है कि let time required to empty the tank be x hours, empty the tank B कितना, एक्स आवर्स, ठीक है। तो यहां पे आपने लिखा कि भैया filling tank one day work या वन आवर वर्क, तो फिलिंग टैंक या फिलिंग पाइप या टैंक फिलिंग पाइप जो भी आप लिखो, जो फिलिंग पाइप है यहाँ पे मैं उसकी बात कर रहा हूं, filling pipes one hour work कितना हो जाएगा सर, वो हो जाएगा वन बाय ट्वेल्व, क्योंकि सवाल में लिखा है बारह घंटे लेता है भैया भरने में, ठीक है। उसके बाद फिर waste pipe one hour work, तो सर वेस्ट पाइप कितना टाइम ले रहा है वही नहीं पता, waste pipes one hour work, कोई बात नहीं, नहीं पता तो अपन जो अपने अज्यूम किया है उसके हिसाब से लिखेंगे, तो वो हो जाएगा सर यहां पे आप करेंगे तो वन बाय एक्स, ठीक है। अब कंबाइंड, ठीक है, लेकिन ये कंबाइंड बाकी वाले कंबाइंड से अलग होता है, तो कंबाइंड वन आवर वर्क कितना हो जाएगा सर, जब कंबाइंड दोनों चल रहे हैं तो 16 घंटे में पूरी टंकी भर रही है, तो एक घंटे में एक बटे सोलह। Is this clear? Ji sir, कहीं कोई आपत्ति नहीं सर, होगी तो आपको सूचित करेंगे। चलिए बहुत बढ़िया, अब तक मामला क्लियर है। अब देखो यहीं से आगे बढ़ेंगे। अब मैं क्या कर रहा हूं यहां पे आपको बता रहा हूं कि देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, सवाल के हिसाब से हो क्या रहा है सर, सवाल के हिसाब से हो ये रहा है कि आपने जो फिलिंग टैंक है उसको चालू किया तो वो हो जाएगा वन बाय ट्वेल्व, और साथ ही साथ वेस्ट पाइप भी चालू है तो वो हो जाएगा माइनस, तो बाकी सारे कंबाइंड में आप प्लस करते हो, ठीक है, क्योंकि उसमें वो ऐड कर रहा है, यहां पे आप माइनस कर रहे हो क्योंकि वेस्ट पाइप पानी बाहर निकाल रहा है, ठीक है। तो वन बाय ट्वेल्व लगता है कंप्लीटली भरने में जब कुछ बाहर ना निकाला जा रहा हो, लेकिन यहाँ पे क्योंकि बाहर निकल रहा था तो आपने माइनस किया, इसलिए समय भी बढ़ के एक बटे सोलह हो गया, ठीक है। अब ये आपको समझना पड़ेगा अपने दिमाग में कि पानी भरने की जो पाइप है उससे ज्यादा पानी आ रहा है, एकदम बढ़िया सा पाइप है, मोटा वाला मोटर लगी है उसमें बढ़िया वाली, मान लो एग्जाम्पल के तौर पे, और जो वेस्ट करने वाला पाइप है वो पतला है, वेस्ट पाइप जो है वो पतला है, छोटा है, तो इसलिए इसमें से धीरे धीरे पानी जाएगा, ठीक है। चलिए, तो अगर आपको x की वैल्यू चाहिए आपको वन बाय ट्वेल्व में से वन बाय सिक्सटीन को घटाना पड़ेगा तो आपको वन बाय एक्स मिलेगा। बारह और सोलह का एलसीएम अगर मुझे याद करना पड़े तो आई थिंक आएगा अड़तालीस, क्योंकि बारह इंटू चार करने पर अड़तालीस आता है, सोलह इंटू तीन करने पे आता है, ठीक है। तो यहां पे जब आप सॉल्व करोगे एलसीएम लेने के बाद तो आपको मिलेगा four minus three upon forty eight is the value of one by x. तो ये हो जाएगा one by forty eight is the value of one by x.
Therefore x is equal to 48 hours. कहने का क्या तात्पर्य है यहाँ पे सवाल का? सर कहने का तात्पर्य बहुत सिंपल है कि जो वेस्ट पाइप है वो 48 घंटे में आपका पूरा जो है यहाँ पे टैंक खाली कर सकता है, यदि वो एक बार फुल हो जाता है तो। क्लियर है ये बात? हाँ जी सर। चलिए स्क्रीन को यहाँ पे हम साफ कर देते हैं। प्रश्न क्रमांक 18 पे आ जाते हैं, जो कि कह रहा है कि चार गोट या सिक्स शीप एक फील्ड को 40 दिन में खत्म कर पाते हैं। ठीक है, तो देखो आपने कहा चार गोट, ठीक है, कितने दिन में कर पाते हैं? 40 दिन में। ठीक है सर, लेकिन वहां छह शीप की बात भी हो रही है, पता है चार गोट हैं उनकी बात हो रही है, वो 40 दिन में कर पाते हैं, छह शीप हैं वो भी 40 दिन में कर पाएंगे। पहले अपन इसको इवैल्यूएट करते हैं। अगर चार गोट 40 दिन में कर रही है तो एक गोट कितने दिन में करेगी? सर एक गोट करेगी, यहां पे अगर हम देखेंगे तो इसको चारों का काम करना पड़ेगा तो 160 दिन में कर पाएगी। ठीक है, तो अगर मैं यहां पे देखना चाहूं कि एक गोट का एक दिन का काम कितना हो जाएगा, तो एक गोट का एक दिन का काम हो जाएगा सर वन बाय वन सिक्सटी। ये क्लियर है? हाँ जी सर। अब अगर मैं दूसरे वाले केस की बात करूं, दूसरा केस क्या बोल रहा है सर? दूसरा केस बोल रहा है कि भैया छह शीप हैं, तो आपने लिखा यहां पे छह शीप हैं, वो भी लगा रही हैं 40 दिन। इसको सॉल्व करने के दो तरीके भैया, एक मैं ये बता रहा हूं, अभी एक और बताऊंगा। ठीक है, तो अगर मैं एक शीप की बात करूं तो वो कितना समय लेगी? तो सर एक शीप लेगी 240 दिन। अब ये कहां से आया सर? छह शीप थी तो इस एक शीप को हर एक का काम करना पड़ेगा, तो वो हो जाएगा 240 डेज सिक्स टाइम्स। ठीक है ना, तो एक शीप का एक दिन का काम बताओ मुझे, एक शीप का एक दिन का काम, तो सर वो हो जाएगा one by two forty. Is this clear? क्या इतना सबको समझ में आया? हाँ जी सर, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनको कहीं पे एक काम करो स्क्रीनशॉट लेके लिख लो या अपने नोटबुक में एंट्री कर लो, क्योंकि अब इसके बाद का मामला अपन को और समझना है। ठीक है, अब ये समझो, सवाल कह रहा है कितने दिन में, ठीक है, तो ये let number of days be x लिख दो, let number of days be x. ठीक है, अब यहां समझना, ठीक है, आपने कहा चार गोटे हैं, तो मैंने किया फोर, ठीक है, मैंने किया four into one by one sixty. क्यों भैया? चार गोट हैं, एक दिन में इतना काम करती है, ठीक है। तो चार गोट कितना काम करेंगी एक दिन में, तो four into one by one sixty, ठीक है। ये काम हो रहा है, साथ में साथ में प्लस हो रहा है, एंड है। देखिए और का मतलब होता है दोनों में से कोई एक, एंड का मतलब होता है दोनों, ठीक है। तो यहां पे हो जाएंगी कितनी, तो सर यहां पे हमारी जानकारी के हिसाब से चौदह शीप्स हैं, ठीक है। हर एक शीप एक दिन में कितना काम करती है सर, हर एक शीप एक दिन में वन अपॉइंट टू फोर्टी काम करती है, बिल्कुल ठीक। ये गणित आपको समझ में आ गया। अब ये दोनों के दोनों, ठीक है, कितने दिन काम कर रहे हैं, एक्स डेज। तो यहां पे बाहर से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया एक्स से कि ये दोनों के दोनों मिला के एक्स डेज काम कर रहे हैं, तो एक कार्य पूर्ण हो पा रहा है। कौन सा है वो एक कार्य, ग्रेज द सेम फील्ड करने का। तो जब आप बोलोगे कि भैया पूरी फील्ड कब ग्रेज हो गई, जब चार गोट ने और चौदह शीप ने एक्स दिन तक उस जो फील्ड है उस पर ग्रेज किया, तब जाके वो एक काम हो पाया ग्रेजिंग का। क्लियर है ये? अब यहां पे आप सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा वन बाय फोर्टी कैंसिल हो गया, प्लस अगर आप फोर्टीन और वन फोर्टी को टू फोर्टी को देखोगे तो कैसे कैंसिल होंगे सर, ये टू के टेबल से करेंगे तो टू सेवन जा, ये आ जाएगा यहाँ पे वन ट्वेंटी, उससे ज्यादा तो हो नहीं पाएगा। तो आप यहाँ पे लिखोगे plus seven by one twenty is equal to, ये जो x मल्टीप्लीकेशन में साइड चेंज करेगा तो वन बाय एक्स हो जाएगा। क्या है, क्लियर है जी सर। अब यहाँ पे आप एलसीएम लोगे तो फोर्टी इंटू थ्री कर देना, क्योंकि फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा three plus seven whole divide by one twenty is equal to one by x. चलिए यहाँ पे अब आप क्या करेंगे, एक पार्टीशन और खींच देते हैं अपन। तो सॉल्व किया अपन ने, तो यहाँ पे आए देखो ten by one twenty is the value of one by x, zero से zero cancel, one by twelve is the value of one by x. Therefore आपके x की वैल्यू आएगी ट्वेल्व डेज। मतलब जब दोनों मिल के काम करेंगे, मतलब गोट और शीप मिलके ग्रेस करेंगे तो बारह दिन में पूरी फील्ड साफ हो जाएगी। ये क्लियर है? हाँ जी सर। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे मैं स्क्रीन को कर रहा हूं क्लियर। एंड अभी अपन को इसको एक और मेथड समझना है, तो चलिए उसको देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखो उसमें मामला ये बनेगा कि आपको दिया गया है चार गोट जितना काम करती हैं उतना ही काम करती हैं छह शीप्स, ठीक है। तो चार गोट जितना काम करती हैं उतना ही काम आपकी छह शीप्स कर देती हैं। अच्छा, तो ये जानकारी सवाल के लिहाज से कितनी इंपॉर्टेंट है सर? सवाल में अब आपको जब बोल रहा है तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपके पास चार गोट एंड मानी प्लस फोर्टीन शीप्स हैं, ठीक है ना। तो चार गोट प्लस फोर्टीन शीप्स। अच्छा, ये जो चार गोट हैं ये स्वयं छह गोट के बराबर, छह शीप के बराबर है, तो this is also equal to six sheeps plus fourteen sheeps, तो which is also equal to finding work for twenty sheeps. तो मुझे दोनों का अलग-अलग निकालने के जगह एक का ही पूरा कार्य निकालना है, तो वो भी हमारे लिए आसान हो जाता है। तो बेसिकली आप क्या करते हैं, सेकेंड मेथड में आप दो वेरिएबल, जैसे यहाँ पे गोट और शीप है, यहाँ पे भी गोट और शीप है, तो दो वेरिएबल से एक वेरिएबल में लाने का प्रयास करते हैं, मतलब दोनों में से किसी एक को पूर्णतः एलिमिनेट कर देते हैं। अब सवाल की कैलकुलेशन कैसे होगी, तो अब सवाल की कैलकुलेशन ऐसे होगी भैया कि आप निकालोगे ट्वेंटी शीप्स का वर्क, ठीक है। वो कैसे निकलेगा, तो देखो सवाल में आपको दिया है, सवाल में आपको क्या दिया है, सवाल में आपको दिया है कि छह शीप जो हैं वो चालीस दिन में करती हैं, फोर्टी डेज। अब आपको ट्वेंटी शीप्स का निकालना है, कितना होगा। कक्षा आठवीं में आप पढ़ चुके हैं, this is a case of inverse proportion, क्योंकि जब शीप की संख्या इंक्रीज हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है डेज क्या हो जाएंगे, डेज हो जाएंगे डिक्रीज, क्योंकि फील्ड तो उतनी ही है, ठीक है। तो यहां पे आप क्या करोगे, यहां पे आप लिखोगे देयरफॉर सिक्स इंटू फोर्टी, ठीक है, छह शीप चालीस जितना, चालीस दिन में जितना ग्रेस कर पाती है, बीस शीप एक्स डेज में उतना ही ग्रेस कर पाएंगे, क्योंकि फील्ड का मेजरमेंट तो सेम ही है। तो छह गोट छह शीप जितना चालीस दिन में कर पाती हैं, बीस शीप्स को उतना ही एक्स डेज में करना है, तो दोनों मामले बराबर है क्योंकि फील्ड तो एक ही है। तो यहां पे आप लिखोगे two forty divide by twenty is equal to x, तो इस लिहाज से भी ट्वेल्व आ गई एक्स की वैल्यू। बहुत लोगों को ये वाला सिस्टम समझ में नहीं आता है, ठीक है, जैसे बहुत बार कैलकुलेशन में किसको कहाँ भेजना है, कौन किससे डिवाइड होगा, वो चीज करने में लोगों को दिक्कत आती है। तो मैंने आपको दोनों मेथड बता दिए, आपको जो इजी लगे वो आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। इस मेथड में आप पहले दो वेरिएबल से एक वेरिएबल के रूप में आते हैं, that is आप दोनों में से एक को गायब कर देते हैं। जैसे यहाँ पे हमने किया, गोट से गायब करके सीधा शीप वाले पे आ गए, पहली चीज, ठीक है। दूसरी चीज, फिर आप यहाँ पे कक्षा आठवीं का लॉजिक यूज करते हैं, जहां पे आपको यह बताया जाता है कि चीजें इनवर्स प्रोपोर्शन में हैं, जब गोट्स की संख्या इंक्रीज होगी डेज डिक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, लेकिन क्योंकि फील्ड तो वही है, तो जितना छह गोट चालीस दिन में खाएंगे उतना ही बीस शीप एक्स डेज में खाएंगे, मतलब छह शीप जितना चालीस दिन में खाएंगे उतना ही बीस शीप कितने एक्स डेज में खाएंगे, ठीक है। तो इसलिए दोनों आपस में बराबर, क्योंकि फील्ड उतना ही है, घास तो उतनी है, अब चाहे छह शीप ग्रेज करे या बीस करे, ठीक है, कमी किस में आएगी, नंबर ऑफ डेज में। तो यहाँ पे जब फोर गोट और चौदह शीप होंगे साथ में तो बारह दिन में काम हो जाएगा। अब आप बोलेंगे सर निकाला आपने बीस शीप का, लिख रहे हो आप दोनों के लिए, तो भैया ये तो हमने पहले ही देख लिया है ना कि चार गोट जितना खाना खाती हैं उतना छह शीप खा लेती हैं, इसलिए चार की जगह वहां पे आपने छह ऐड करके इसको शीप के रूप में सॉल्व किया, पर वो आंसर दोनों पे लागू होगा। क्लियर है ये बात? जी सर। चलिए स्क्रीन यहाँ पे साफ हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 18 समाप्त। क्वेश्चन नंबर 19, ये टैप मतलब पानी का सवाल है और I think exercise का लास्ट क्वेश्चन है। ये आपसे कह रहा है कि एक टैप एक टैंक को फिल कर सकता है 20 आवर्स में, ठीक है, जबकि दूसरा उसको खाली कर सकता है 30 आवर्स में, ठीक है। The tank being empty and both the taps are open together, how long will it take to tank to be half full, ठीक है। हाफ फुल मतलब बेसिकली हॉल हुल, मतलब बेसिकली हाफ फुल कह सकते हो आप, ठीक है, ऐसा कुछ। टैंक टू बी हाल फुल, जितना मुझे समझ में आ रहा है कि ये हाफ फुल की बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अब यहां देखिए आप क्या करोगे सर, आप यहां पे यही करोगे कि सबसे पहले ये निकालोगे कि भैया एक घंटे का काम कितना है, तो टैप या फिलिंग टैप का वन आवर वर्क, ठीक है। तो दो टैप है ना, एक फिलिंग एक एम्प्टिंग, तो आपने लिखा फिलिंग टैंक का, फिलिंग टैंक का वन आवर वर्क कितना हो जाएगा सर, वो पूरा होता है बीस घंटे में, तो ये एक घंटे में कितना करेगा, वन बाय ट्वेंटी, वेरी गुड। अच्छा जो एम्प्टी वाला टैंक है तो एम्प्टिंग टैप, फिलिंग टैंक नहीं टैप होगा, एक तो देखो अंग्रेजी अपनी अलग चल रही है, क्या बोल रहे हो, है ना, बिल्कुल सर। तो फिलिंग टैप का वन आवर वर्क और यहाँ पे M T, E M T P Y, क्या होती है spelling, E M P T Y, अंग्रेजी कमजोर है गुरुदेव आपकी, बहुत बढ़िया। एम्प्टिंग टैंक, तो एम्प्टिंग टैप का वन आवर वर्क, ठीक है, कितना हो जाएगा वन बाय थर्टी, क्योंकि वो तीस घंटे में पूरा खाली करता है। The tank being empty and both taps are open together, ठीक है, व्हेन, तो अब यहां पे लिख सकते हो time taken, time taken to fill tank with, तो ऐसे लिख लो कि let time taken to fill the tank with both taps open, both taps open be x hours, कि एक्स आवर्स में पूरा भर जाता है, ठीक है। Time taken to fill tank with both taps open be x hours, ठीक है। तो यहाँ पे वन आवर वर्क कितना हो जाएगा इसका, therefore tank filled in one hour, tank filled in one hour, in एक आवर कितना हो जाएगा, one hour would be one by x. अब एक आवर में टैंक फिल कैसे होगा सर? एक आवर में यह होगा कि एक वाला जो अपना भरने वाला टैंक वाला पाइप है, टैप है, वो चालू रहेगा और उसमें से थोड़ा सा बाहर आते रहेगा, तो वन बाय थर्टी, तो ये हो जाएगा one by x. Is this clear? बीस और तीस का एलसीएम सबको पता है कितना होगा, तो सर वो हो जाएगा, यहाँ पे करोगे आप तो इंटू थ्री, यहाँ आ जाएगा इंटू टू, तो ये हो जाएगा three minus two divide by sixty, ठीक है ना। थ्री टू ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा six is equal to one by x, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपने सॉल्व किया तो ये हो जाएगा one by sixty is the value of one by x. मतलब, मतलब ये सर कि टैंक को फुल करने में, फुल करने में tank, time taken to full completely fill the tank, ऐसा लिखो, ठीक है। तो आप लिखोगे यहाँ पे देयरफॉर, आप लिखोगे यहाँ पे टाइम टेकन, टाइम टेकन या टाइम रिक्वायर्ड भी लिख सकते हो, अंग्रेजी अगर आपको थोड़ी और अच्छी लिखनी है तो, time required to completely fill the tank, completely fill the tank is 60 hours. आपको कैसे पता? क्योंकि सर x की वैल्यू आ रही है 60 के बराबर। देखो one by sixty equal to one by x, तो आप यहां पे लिख सकते हो therefore x is equals to 60 hours, ठीक है। अपन ने x अज्यूम किसको किया था? पूरा टैंक फिल होने को। आपको क्या करना है? हॉल होल मतलब बेसिकली आधा भरना है, ठीक है। तो therefore time required to half fill the tank, to half fill the tank would be, half fill the tank would be कितना सर? 60 घंटे में पूरा भर जाता है, आपको आधा भरना है, तो वुड बी कितना? Thirty three zero hours. Is this clear? Ji sir, चलिए बहुत बढ़िया। पूरा भरने में 60 घंटे आधा भरने में, हाफ फिल करने में थर्टी आवर्स लगेंगे, साठ का आधा। Is this clear? Ji sir. कुछ लोग यहीं पे कर देंगे, वन बाय एक्स की जगह आपको इसको आधा कर देंगे, तो वैसे भी आप कर सकते हो, इसको आप वन बाय टू एक्स लिख सकते हो, तो उससे भी आपका काम हो जाएगा, उससे भी आपका आंसर वहीं पे एक्स इक्वल टू थर्टी आ जाएगा। ठीक है, तो जैसा आपको ठीक लगे भैया, इसमें कोई आपत्ति नहीं है। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर, सवाल हमारे यहाँ पे समाप्त हो जाते हैं। तो भैया आधा भरने में कितना, तीस घंटे, पूरा भरने में साठ घंटे, यही पूरी गणित अपनी यहाँ पे है। चलो स्क्रीन इज क्लियर। अब आप यहाँ पे करेंगे अगले प्रश्न का प्रस्थान, लेकिन अगला प्रश्न तो है नहीं, लेकिन जो आपके लिए है यहाँ पे उपलब्ध वो है हमारे सारे सेशंस और लेक्चर्स, वो भी एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। आप इन सेशन और लेक्चर्स को कैसे पढ़ सकते हैं, तो भैया इनको आप हमारे यूट्यूब चैनल से या फिर हमारी वेबसाइट और ऐप से देख सकते हैं। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना और ऐप्स और हमारी ऐप और वेबसाइट को रेगुलरली विजिट करना न भूले। यहाँ पे आपको सारा कंटेंट, सारे लेक्चर, सारे वीडियोस मिलते हैं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा आप हमें सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पे आपको मिलता है बहुत सारा fun learn content and important जानकारी आपके स्कूल एग्जामिनेशंस एंड सीबीएसई के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस के बारे में। हमारे सारे वर्टिकल्स आपको सतत हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराते रहेंगे। बस आप अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, बढ़िया से घर पे रहिए, बहुत अच्छे से मेहनत करके इन विद्यार्थियों की तरह आप भी यहाँ पे आ सकते हो और आप आएंगे तो हमें बड़ा खुशी होगी, हमें बड़ा अच्छा लगेगा। ठीक है, अपना ध्यान रखें, stay home, stay safe, take care, bye bye, good day, see you soon, नमस्ते एंड कीप वॉचिंग, बाय बाय।